मैं गुजराती हूँ और हम गुजराती लोगों को अगर भाकरी सुबह breakfast में मिल जाए तो मज़े आ जाते हैं तो आज मैं आपके साथ ये भाकरी के रेसेपी शेयर करूँगी वैसे तो morning में चाय के साथ हम simple भाकरी खाते हैं लेकिन आज मैं वैस भाकरी के रेसेपी आपके साथ शेयर करूँगी जो आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हो तो भाकरी बनाने के लिए हमें चाहिए आटा यहां पर मैंने रोटी का अटा लिया है जो बारी को आता है वो जिसे हम रोटी बनाते हैं वो वाला लेना है तो वह मैंने लिया है चार कप और अब दो कप हम दरदर आटा लेंगे गेहु काई आटा है लेकिन थोड़ा सा दरदरा है तो ये दोनों का mix हम लेंगे तो चार कप बारी काठा और दो कप दरदराठा इस तरह से हम measurement करेंगे और अब इसके अंदर डालेंगे हम अजवाइन तो अजवाइन मैंने एक चम्मच चितनी लिए और उसको मसल के डाल दिया है और अब लेंगे तिल तो तिल मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच चितनी लिए है अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी एड़ कर सकते हो आपको जीरा पसंद है उसका टेस्ट अच्छा लगता है तो वो भी आप इसके अंदर खूट के डाल सकते हो और अब इसके अंदर एड़ करेंगे टेस्ट के अकॉडिंग नमक एक चम्मच हर दी दो चम्मच मिर्च मिर्च आपको जादा कम करनी है तो आप कर सकते हो अपने हिसाब से और इसके अंदर दालेंगे धन्यजीरा पाउडर तो दन्यजीरा पाउडर मैंने यहाँ पर दो चम्मच लिया है और इसके अंदर एड़ करेंगे और इसके अंदर एड़ करेंगे और इसके अंदर आपक हम अक्षित करना पीकी त्पात करना हो गया है उसको मुठी में उसको बन सोचा आएगा एकदम बिखरेगा नहीं तो इतना ओयल चाहिए कि हम उसको मुठी मिले तो बिखरे नहीं कि कट्टा हो जाए और अब उसके अंदर एड़ करेंगे बारिक चॉप किया हुआ धनिया कद्दू कस किया हुआ गाजर यहाँ पर मैंने 2 चूटे चूटे गाजर लिये है और अब उसके अंदर एड़ करेंगे कद्दू कस किवी लौकी यहाँ पर मैंने 1 मिडियम साइज की लौकी लिए है और अब मैंने 3-4 हरी मीर्च को पारिक चॉप करके इसके अंदर एड़ किया है और अब इसके अंदर एड़ करेंगे लसुन की चटनी तो ये मैंने घर पे बनाई है लसुन की चटनी अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंड करिए मैं इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चमच लसुन की चटनी ली है और अब इसके अंदर एड़ करेंगे दही तो ये दही बहुत खटा नहीं है मिडियम खटा दही है तो दही हमें दो चमच लेना है अभी हम दो चमच लेंगे फिर हमें जरुवत पड़ेगी तो हम और एड़ करेंगे और अब इन सब को अच्छे से मिक्स करके हम आठा गुंत लेंगे यहाँ पे हमें पाने की जरुवत नहीं है क्योंकि इसके अंदर जो वेजिटेबल्स हमने एड़ किये है उसमें अल्रेडी बहुत ही पानी होता है तो इसे ही हमार आठा गुंत चाहेगा और इसके अंदर हमने दही भी एड़ किया था तो हमें पाने की बिल्कुछ जरुवत नहीं पड़ेगी अगर हमें लगे कि आठा अच्छे से गुंत नहीं रहा है तभी हमारी भाकरी थोड़ी कड़क बनेगी और चाहे के साथ कड़क भाकरी बहुत ही अच्छी लगती है तो हमें यहाँ पर आठा थोड़ा सा हाड़ी गुंतना है तो यह देखिए हमारा आठा एकदम रेड़ी है तो उसको ढखके हम 10 मिट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे और 10 मिट हो चुके हैं और यह हमारा आठा अच्छे से रेस्ट होके रेड़ी है तो अब इसते हम बनाएंगे भाकरी तो भाकरी बनाने से पहले वो नीचे से चिपके नहीं तो सबसे पहले हम लगाएंगे थोड़ा सा ओईल और अब उसको फैला लेंगे और अब ले लेंगे एक लोई और उसको बेल लेंगे तो यहाँ पे हमें हलके हाथों से बेलना है और बहुत ही पतला नहीं बेलना है हम थोड़ा सा उसको मोटा ही रखेंगे हमने इसमें बहुत सारे vegetables एड़ किये हैं तो ये बहुत ही healthy भाकरी बनने वाली है आप इसको breakfast, lunch और dinner तीनों time उसको खा सकते हो तो ये देखे हमारी भाकरी बिलके ready है और इसकी थिकनेस इतनी ही रखनी है जितनी मैंने आपको रिखाई है बहुत ही पटला बिलेंगे तो इसमें मजा नहीं आएगा तो थोड़ी सी हम भाकरी को ठीक रखेंगे अब इसको सेक लेंगे तो मैंने यहाँ पे एक लोही कताबा ले लिया है और उसके पर लगा दिया है थोड़ा सा गी गी लगाने से भाकरी नीचे से चिपकती नहीं है और अच्छे से सीख जाएगी अब इसको मिडियम तो लो फ्लेम पे हम एक साइड से पका लेंगे तो 2-3 मिनिट में एक तरफ से अच्छे से पक जाएगी तो अब इसको पलट लेना है और दूसरी साइड भी हम 2-3 मिनिट पका लेंगे और अब उसको फिर से पलट लेंगे और उसके साइड में हम लगा देंगे गी गी थोड़ा अच्छे से लगाएंगे क्योंकि गी का टेस्ट भाकरी में बहुत ही अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैंने गी लगा लिया है और अब यहाँ पर मेरे पास है लखडी का ये टूल जिससे हम भाकरी सेखते हैं तो उससे मैं भाकरी को सेख लोंगी तो उसको अच्छे से दबाते हुए उसको सेख लेना है और फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे बहुत ही हाई नहीं करेंगे नितों जल जाएगी तो यह देखें भाकरी हमारी एक तरह से सिख चुकी है और फिर से हम थोड़ा सा गी लगाएंगे और उसको फिर से सेख लेंगे तो इस तरह भाकरी को हमें अच्छे से दबाते हुए दोनों तरफ से सेख लेना है तो एक दो मिनिट में अच्छे से सिख चाएगी तो यह देखें दोनों तरफ से भाकरी हमारे सिख चुकी है और एकड़म रेडी है तो अब इसको हम निकाल लेंगे और अब इसको pizza cutter की help से मैंने cut कर लिया है तो इस तरह से cut करेंगे तो दिखने में भी बहुत बढ़िया लगी की और खाने में भी easy रहेगा तो इसको इस तरह cut कर लेना है तो ये देखिए हमारी भाकरी cut होके एकदम ready है और अब इसको हम serve कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने उसको plate में serve कर लिया है और इसके साथ मैंने serve किया है आम का मुरब्बा और दही आप इसको चाए के साथ भी serve कर सकते हो तो ये देखिए हमारी healthy भाकरी बनके एकदम ready है इसको आप breakfast, lunch या dinner बे भी serve कर सकते हो तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल पर अगर देश्क्राइब तो मिलते हैं जड़ी नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई, जैशी करशना